Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh This is me Zohra Shadab and I am here with a new rhyme Yes, आपको पते हैं मैंने आपको बताया था कि उर्दू में राइम को क्या कहते हैं? सोच के बताएं नजम कहते हैं जी, राइम को, पोईम को उर्दू में नजम कहते हैं और आज हम एक नियू उर्दू नजम पढ़ेंगे बुलबुल का बच्चा खाता था खिचडी लिसन के हैं फुली बुलबुल का बच्चा खाता था खिचडी पीता था पानी गाता था गाने मेरे सिरहाने एक दिन अकेला बैठा हुआ था मैंने उड़ाया, वापिस न आया, बुल बुल का बच्चा So, let's sing with me बुल बुल का बच्चा, खाता था खिचली, पीता था पानी, गाता था गाने, मेरे सिहाने एक दिन अकेला, बैठा हुआ था, मैंने उड़ाया, वापिस न आया, बुल बुल का बच्चा So, everybody sing like Miss with Zohra and follow the actions as well, okay? बुल बुल का बच्चा, खाता था खिचली, पीता था पानी, गाता था गाने, मेरे सिहाने एक दिन अकेला, बैठा हुआ था, मैंने उड़ाया, वापिस न आया, बुल बुल का बच्चा तो हमने अगर कोई pet animal रखना है, तो उसका ख्याल भी रखना है, उसको तंग नहीं करना, उसको उड़ने को नहीं कहना वर्णा उसको पता नहीं है कि वो वापस कैसे आएगा, उसे घर का रस्ता नहीं पता और वो गुम जाएगा और कभी वापस नहीं आएगा यौप यौज इस रखना है, यौट अजिए टूब अजाएगा यौट जाएगा यौट लाइफ नौट तो लाइज वापस, जाएगा यौट इस अजाएगा इस घर कार नहीं आएगा है